हाव रूफीक्स वान प्लस नाइन प्रो कॉल हेंग आउट प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों स्वागर है अब सभी का तिकिराच यूटूब चैनल पर तो दोस्तों आज की इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है अपने वान प्लास के डिवाइस में कॉल हें हेंगाउट प्रॉब्लम सौलफ कैसे कड़ सकती तो दोस्तों अगर आप को कॉल हिंगाउट का ौराइं हए आप पर बात करते है तब का कॉल हो जाते कॉछे हैं तो कैसे अपको ये 혹시 वीडियो पे बताने वाला उ lenses को स्ब्सक्राइब कर लाह तो चे हैं वीडियो को अंद आप उनलाइन पैसा कमाना चाहते तो दोस्तों वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा किसी भी प्रॉब्लेम के रिगार्डिंग पर आप हमें ट्वीटर पर फॉलो करके मेसेज कर सकते हैं तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तों यह जो कॉल ह हेंग आउट का इश्यू है सबसे पहले तो आप यहाँ पर मोबाइल को रिस्टार्ट करें अपनी सिम को इजेक्ट और इंसर्ट कीजिए उसके बाद दोस्तों चेक करके देखिए अगर प्रॉब्लम सॉल्फ हो जाता है तो ठीक है अगर आभी प्रॉब्लम आ रहा है तो जाये दोस्तों सेटिंग पर स्क्रॉल डाउन कीजिएगा और यहाँ पर आपको सिस्टेम पर जाना है रिसेट पर क्लिक करना है रिसेट वाइफाय मोबाइल डेटा एंड ब्लूटूट पर क्लिक करके नेट्रोक सेटिंग को रिसेट करना है रिसेट सेटिंग पर क्लिक कर नेट्रौक टाइब जो है उसको स्वीच करके देखेने नेट्रोक स्वीच करने के बाद दोस्तों आप अपने सीम पर जाएए वोल्ट इनेबल कीजिए आपका वाइफाई को डिसेबल कीजिए access point को reset कीजिए और उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पर नेट्रोग problem फेस कर रहा है तो नेट्रोग को यहाँ पर switch कीजिए ठीक है automatically या फिर manually नेट्रोग आप यहाँ पर switch कर सकती है तो यह सारे solution आप follow कीजिए नेट्रोग के related में और उसके बाद जब आपका यहाँ पर नेट्रोग problem solve हो जाएगा सारे साल आपका call hangout issue भी fix हो जाएगा by any chance यह solution करने के बाद भी अगर आपको यही problem आ रहा है तो दोस्तों यह एक setting चेक किजिएगा power button to end call ठीक है तो यह setting दोस्तों कहाँ पर मिलेगा आईए एक बार चेक कर लेते हैं तो यहाँ पर हम टाइप करते हैं power button and call तो यहाँ पर आप देख सकते power button and call system accessibility के अंदर पर हैं तो वहाँ पर जाएए और यह रहा दोस्तों setting तो यह setting आपका off होना चाहिए क्योंकि गलती से जब आप power button को प्रेज कर देते तो बार बार आपका call hangout होते रहेगा और यह चीज़ मेरे साथ भी कई बर हो चुका है already तो आप यह भी चेक करके देखें next आपको क्या करना है setting पर जाना है scroll down करना है उसके बाद app and notification पर क्लिक करना है see all apps पर जाना है और उसके बाद नीचे आना है phone service search करना है तो यहाँ पर phone service पर जाएए और उसके बाद आपको storage and case पर क्लिक करना है clear storage पर क्लिक करना है और उसके बाद आपको बेक करना है permission पर जाना है सारे permission allow कर देना है और उसके बाद बेक करना है mobile को restart करना है और check करके देखना है आपका problem solve हो चुका होगा तो इस तरह के से calling out problem solve कर सकते हैं by any chance अगर आपको इसके बाद भी problem आते हैं तो जाएए setting करें उसके बाद आये दोस्तों अपने system के अंदर पर और software को अपडेट कर दीजिए जैसी software update होगा आपका problem उसी के साथ भी fix हो जाएगा ठीक है तो इस तरह के से आप अपने mobile के call hangout problem fix कर सकते हैं और दोस्तों यहां पर आपका जो phone service है उसको भी update जरू किजेगा ठीक है उसको update करने के लिए आपको simply type करना है phone service और यह मिल जाएगा तो जाकि इसको update कर लेना और उसी के साथ आपका phone service भी काम करेगा calling out issue भी fix हो जाएगा तो बस दोस्तों यह था solutions call hangout problem का उमीद करते हैं आपको वीडियो पसने होगा आज के लिए वस इतना ही टैंक्स पर वाचिंग